Hello friends, welcome to our channel Let's Nurture Our Mind आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्ट्रेस के बारे में स्ट्रेस क्या होता है आज की लाइफ जो है बहुत बिजी लाइफ है अगर आप अपने बुजूर्गों से भी सुनते होगे तो वो यही कहेंगे हमारे जमाने में तो इतना सब नहीं होता था इतना काम का प्रेशर नहीं होता था लेकिन आज कल काम का प्रेशर जादा है और कॉंपिटिशन बहुत जादा है चाहे वो पढ़ाई में हो चाहे वो जॉब में हो चाहे हाउसकीपिंग में हो, हर जगह पर कॉम्पिटिशन है और इस कॉम्पिटिशन को हैंडल करने के लिए जो हम महनत करते हैं, वो कब स्ट्रेस बन जाता है, समझ में नहीं आता एक्षिल में प्रेशर सब के उपर है, चाहे वो मजदूर है काम करने वाला, चाहे वो जॉब करने वाला कोई इनसान है, या चाहे कोई बिजनेसमेन है, प्रेशर सब के उपर है लेकिन ये प्रेशर, जब अंदर के एक डर से मिलता है, आप किसी काम को लेकर अंदर से डरते हैं, तो वो आपका जो स्ट्रेस बन जाता है यानि कि आपको लगता है अच्छा मुझे ये टार्गेट पूरा करना है टार्गेट पूरा करना तो ये आपका प्रेशर है लेकिन जब आप ये सोचने लगेंगे कि क्या ये समय पर पूरा होगा होगा या नहीं होगा मैं इसको कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा मेर से पहले किसी और ने कर लिया तो क्या होगा ये जब डर आपके अंदर आता है तो वो ही प्रेशर जो था वो आपके लिए स्ट्रेस बन जाता है और जैसे ही वो स्ट्रेस बनता है तो आपकी आधी energy उसमें waste हो जाती है जिसका असर आपके काम पर पड़ता है आपकी performance पर पड़ता है और आपके आगे बढ़ने पर पड़ता है तो stress actual में क्या हुआ? Pressure divided by your inner strength अगर आप अंदर से बहुत मजबूत है इस pressure के साथ आप डर को नहीं मिलाते हैं बलके बहुत ही शान्ती से बहुत patient से अपने काम को करते रहते हैं तो stress नहीं होगा और आपका काम भी बहुत अच्छा होगा ये आपके उपर depend करता है कि आप उसको कैसे handle कर रहे हैं इस stress के बारे में मैं आपको एक लोग कथा यानि के एक folk tale सुनाती हूँ जो मुझे कभी मेरी नानी ने सुनाई थी और तब शायद मुझे समझ नहीं आई थी अब बहुत अच्छे से समझ में आ गई है एक लड़की थी गाओं की और बहुत लाड़ लिये अपने घर में क्योंकि घर में बहुत सारे लोग थे काम करने वाले भी बहुत थे प्यार करने वाले भी बहुत थे लेकिन उसकी जब शादी हुई तो वो एक ऐसे घर में गई जहां गिने चुने कुछ लोग थे यानि के चार-पाँच फैमली के मेंबर्स थे और उसको भी वहाँ जा करके कुछ कावाम भी घर का काम भी देखना था एक नए रिष्टे में भी बनना था नए माहौल में भी डलना था तो वो जब आगे गई तो उसने देखा कि अच्छा हो इतना सारे काम है तो सुबह सुबह उठी उठने के बाद उसने अपने काम गिनना शुरू किया मुझे तो सुबह ब्रेकफास बनाना है फिर उसके बाद बरतन करने है फिर उसके बाद साफ सफाई करनी है फिर कपड़े धोने है तब तक तो लंच का टाइम हो जाएगा फिर लंच के बाद वोई काम शुरू हो जाएंगे फिर चाय पानी होगा फिर रात का खाना होगा और भी वाकी बहुत सारे काम हैं, ओफ ओफ मैं सोंगी कब, अब वो अपने दिमाग में परिशान हुई, और इसी परिशानी में वो अपना काम करने की कोशिश करती रही, कुछ काम ठीक से हुए, कुछ अधूरे हुए, लेकिन इसी तरीके से करते करते उसका एक महीना बीट और उसकी सेहत बिलकुल कमजोर हो गई वो, अब एक महीने बाद वो अपनी माँ से मिलने गई, माँ ने उसे देखते ही पूछा क्या तो बिमार हो गई थी, या तुझे खाना नहीं मिलता, क्या हुआ, उसने का ना तो मैं बिमार हुई, और ना मुझे खाने की कोई प्रॉ कि कैसे हैंडल करना है, अब मा भी आ गई, और उसके तो वह याद है थी, उसने मा को भी अपने काम गिनवाने शुरू कर दिये, ये करूँगी, ये करूँगी, तो मा मैं सोंगी कब, अब बाद मा ने उसको एक एक करके काम बताना शुरू किया, बेटा अब तुम ये कर ल बहुत आसान लगा, क्यों, क्योंकि उसने बिल्कुल फ्री माइंड से उस काम को किया, उसने कोई इंग्जाइटी नहीं दिखाई, कि मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, बस मा ने बताया और वो करती चली गी, तो उसे खुद को भी ऐसास हुआ, कि ओहो, ये तो कुछ स्ट्रे हमारे काम को, हमारी एनर्जी को कैसे स्लो कर देता है, अगर हमें उससे बचना है, तो सबसे पहले स्ट्रेस से बचना पड़ेगा, ताकि हम हंडर्ड परसेंट पर परफॉर्म कर पाएं, और उसके बैटर रिजल्ट पाएं, अक्सर देखा जाता है, कि 10 परसेंट ही एक्श जाएगा तो क्या होगा हो जाएगा तो क्या होगा सोच सोच के भी स्ट्रेस में रहते हैं तो यह सबसे बड़ी कमी हमारी होती है उसके बाद हमें इसलिए स्ट्रेस में नहीं रहना चाहिए कि हमारे पास यह नहीं हो नहीं हो नहीं हो नहीं है तो स्ट्रेस को कैसे मैनेज करे इसके बारे में अभी हम आप से बात करें जब आप कुछ करने लगते हो तो आप एक एक करके चीज को करना शुरू को one thing at a time ये काम हो गया उसके बाद दूसरा देखना है फिर तीसरा देखना है अपने आपको over burden मत करो कभी भी क्योंकि आपको अपनी strength अपनी weaknesses का पता है आप कभी भी ये सोच कर मत बैठो की कैसे होगा क्या करूँगा get going बस करना शुरू करो काम अपने आप पूरा होगा आप थोड़े से शुरू करोगे और धीरे धीरे आप देखोगे कि आपके अंदर इतने energy बढ़ती जारी कि आप उस काम को पूरा ही कर दोगे और आपको पता भी नहीं चलेगा इसके साथ-साथ काम के साथ-साथ आपको अपनी fitness भी देखनी पड़ेगी जितना आप fit रहेंगे उतना आप काम को अच्छे से करेंगे आप stress में नहीं आएंगे अपने इसके बाद आप अपने दिमाग को हमेशा शान्त रखें शान्त मतलब आपने चुप-चाप नहीं बैठ जाना है जब आप थोड़ा सा लगता है आपको की burden बढ़ रहा है या stress हो रहा है तो deep breathing करें meditation उसी को कहते है deep breathing करें और stretch करें आपने आपको तो इन दोनों से ही आप अपने अंदर जो एक change पाएंगे उससे आपका stress level कम हो जाएगा stress के हम आपको बताएंगे byproducts बहुत ही खतरनाक होते हैं stress से BP हो जाता है stress से ही diabetes होती है और बहुत तरह की बिमारियां हो जाती है तो stress से जितना हो सके आप बचें और stress से बचेंगे आप fit रहेंगे आप fit रहेंगे तो आपको stress नहीं होगा try to be creative एक भेड़ चाल में चल कर काम को नहीं करो कि उसने ऐसा किया तो मैं भी ऐसा करो कुछ अलग कुछ नया करने की कोशिश करो जिसमें आपका अपना हुनर दिखाई दे और कभी भी यह मत सोचो कि यह काम मुझे मिला है हो जाएगा हो जाएगा नहीं try to do it as early as possible be quick to do it जैसे कि एक student का अगर हम exam पर लेते हैं तो यह नहीं सोचें कि exam आने से 10 दिन पहले या 15 दिन पहले मैं सारा पढ़ लूँगा और मेरा काम हो जाएगा ना साल के शुरू से ही अपने काम को साथ साथ निम्टाना शुरू करें तभी आप साल के आखर में अच्छे result पाएंगे और यही formula हर काम पर हर जगे पर लाग होता है आप छोटी छोटी चीजों में खुशी ढूनें जैसे कि आपके बच्चे ने अच्छी सी ड्राइंग बनाई है आप आफिस से आते हैं और आपको आती ही वो ड्राइंग दिखाता है तो कितनी आपको खुशी होगी आपकी वाइफ ने अच्छा सा खाना बनाया है उसके उन्जाय करें उसमें खुशी ढूने और ऐसा ही आपको करना चाहिए जब आप ऐसा कर पाएंगे जब आप ऐसा करेंगे और अपनी strength को inner strength को पैचान लेंगे तो आपको stress कभी भी feel नहीं होगा stress नहीं होगा तो सारे काम अपने आप आसान होंगे I hope आपको मेरी ये बाते अच्छी लगेंगी और अगर अच्छी लगेंगी तो आप चैनल को subscribe भी करेंगे और like भी करेंगे आप अपने views अपने हमें बताते रहें Thank you